अरे भाई विराट तुने तो कहा था ये वेस्टेंडी स्वाले बहुत श्रौंग है टीट्वेंटी में लेकिन हम तो आसानी से जित गए पहला टीट्वेंटी अरे भाई ये वेस्टेंडी स्वालो ने इतना चोटा टार्गेट दिया और हमने इतनी जल्दी मैच खतम कर दिया तो मुझे लगा ये टीट्वेंटी है अरे क्यों मजाक उड़ा रहे हो हमारा हमने पांचो अवंडे तो जीत लिया ना ओए होल्डर अब तू सपना देख के आया है या पी के आया है ये मैच तुमने नहीं हमने जीता है अरे भाई मैं मैच की नहीं टॉस की बात कर रहा हूँ आखिरकार मैंने टॉस जीती लिया इस सीरिस में अरे वा यार कमाल कर दिया तुने टॉस जीत कर अपने T20 वाले कैप्टेन को भी बोलना सिर्फ टॉस जीता रहे मैच जीतने की तो सोचना भी मत अरे हम यहां सिर्फ टॉस जीतने आये हैं क्या टेश सीरिस हम हार गए और वंडे सीरिस भी हार गए अब T20 में सबका बदला लेगा रहा मेरा ब्राथ वेट T20 सीरिस हम आसानी से जीत जाएंगे क्यूंकि वहाँ विराट नहीं होगा अरे भाई होल्डर के बच्चे विराट नहीं है तो क्या हुआ मैं हूना इस टिम का कैप्टेन देखा नहीं मैंने इस मैच में कैसे बड़े बड़े चार्च छके लगाए विराट ने तो एक भी छका नहीं लगाए इस मैच में अगर वो नोबाल नहीं होता तो तू कपका आउट हो गया होता पता नहीं क्या होगा मेरे बगार स्टिम का अरे भाई अगर वो होल्डर तेरी कैश नहीं छोड़ता ना तो तू भी कपका आउट हो गया होता ए भाई तुम दोनों फिर से टाम एंजिरी की तरह लड़ने लग गए ए भाई थोड़ी मेरी तरिफ करो ना क्या बड़िया बॉलिंग की है मैंने ओए भाई मुझे कुछ गड़बर लग रहा है ये वेस्टेंडिस वालो ने टॉस जित के पहले बैटिंग करने का फैसला किया और सिर्फ एक सु चार रन पे आलोट हो गए कुस्तो गड़बर है दया ए भाई कुछ गड़बर नहीं है मैंने अच्छी बॉलिंग की इसलिए ये जल्दी आउट हो गए ए भाई होल्डर खड़े-खड़े मेरा मुग क्या देख रहा है बताना इनको अरे सिर्फ तुम लोगी चाला को क्या अगर तुम्हारे पास दिमाग है तो उससे कही ज्यादा बड़ा दिमाग हमारे पास है ओय तु बोल क्या रहा है साफ साफ बोलना अरे हमारे बॉलर तो तुम्हें सेंचीरी बनाने से रोक नहीं सकते तो हमने सोचा हम इतने कम रन बनाते हैं कि तुम दोनों सेंचीरी ना बना सको ये विराट और रोहित को सेंचीरी बनाने से रोकने की निंजा टेकनिक है हमारी अरे वाँ भाई क्या मस्ता आइडिया है तुमारा लगता है तुम रोज नाश्टे में आइडिया का सिम खाते हो ओए भाई रोहित ये होल्डर तो बच्पन से इंटेलिजेंट है इसको छोड़ बताए धवन का क्या करें इसका बल्ला तो कापसे शान्त पड़ा है अरे भाई इसका बल्ला शान्त पड़ा है इसलिए तो हमने इसे मुंबाइ इंडियन्स के लिए नहीं खरीदा ओए रोहित तुझे सिर्फ IPL ही दिखाए देता है क्या अरे हाँ भाई क्यूंके इस बार IPL हम लोग ही जीतने वाले है अगर हम सिर्फ IPL ही जीतने वाला है अगर हम सिर्फ जीत गए तो हम लोग ही वल्लकप जीतेंगे अगर हम सिर्फ हार गए तो इंडिया को छोड़के बाखी की सारी टीमे वल्लकप हार जाएंगी